महाराष्ट्र में कपास की खेती करने वाले किसानों को राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। आरोप है कि कपास की कीमत कम रहने की वजह से किसान घाटा झेल रहे हैं। राज्य की कई मंडियों में किसान पिछले दो तीन साल के मुकाबले कम भाव में Cotton बेचने पर मजबूर हैं। हालांकि कुछ मंडियों में दाम MSP से ज्यादा है। अमरावती मंडी में लोकल Cotton का अधिकतम दाम सात हजार तीन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है। यहां 26 मार्च को सिर्फ 70 क्विंटल Cotton की आवक हुई। इसके बावजूद न्यूनतम दाम 6,800 और औसत दाम सात हजार पचहत्तर रुपये क्विंटल रहा। हालांकि औरंगाबाद जिले में स्थित फुलंब्री मंडी में दाम आठ हजार दो सौ रुपये तक पहुंच गया है, जो MSP से ज्यादा है। वहीं वरोरा मंडी चार सौ चौंतीस क्विंटल कपास की आवक हुई। यहां छह हजार रुपये क्विंटल न्यूनतम दाम रहा, अधिकतम दाम सात हजार छह सौ और औसत दाम सात हजार रुपये क्विंटल रहा। फुलंब्री मंडी में कपास की आवक 200 क्विंटल रही और दाम बढ़कर न्यूनतम आठ हजार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया। हालांकि राज्य की ज्यादातर मंडियों में Cotton का दाम MSP से नीचे ही मिल रहा है। इसके चलते किसान परेशान हैं। केंद्र सरकार के अनुसार वर्ष 2023 से 24 में Cotton का उत्पादन तीन सौ तेईस दशमलव एक एक लाख गांठ है, जो पिछले साल से कम है। पिछले साल मतलब वर्ष 2022 से 23 के तीसरे अग्रिम अनुमान के मुताबिक Cotton का उत्पादन तीन सौ तैंतालीस दशमलव चार सात लाख गांठ था। एक गांठ 170 किलोग्राम की होती है। बताया गया है कि पिछले सप्ताह Cotton के उत्पादन में कमी का अनुमान आने के बाद ही दाम में मामूली सुधार दिख रहा है। इसी वजह से किसानों को उम्मीद है कि आने वाले दिनों में दाम बढ़ सकता है। केंद्र सरकार ने लंबे रेशे वाले Cotton का न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP सात हजार बीस रुपये जबकि मध्यम रेशे वाले की एमएमपी छह हजार छह सौ बीस रुपये क्विंटल तय की हुई है। लेकिन कुछ दिनों से दाम कम मिल रहा था। जब यह पता चला कि इस साल उत्पादन कम हो गया है, तब दाम बढ़ना शुरू हुआ। महाराष्ट्र देश का प्रमुख Cotton उत्पादक प्रदेश है, इसलिए यहाँ के किसानों को इसका दाम बढ़ने का बेसब्री से इंतजार है। Bureau report, market times TV.